हेलो दोस्तों, Smart Help में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं असेंबल और ब्रांडेड के बीच में कंपैरिजन। दोनों ही स्मार्ट एलईडी है। हमने पहले नॉर्मल एलईडी के बीच में तो कंपैरिजन बहुत सारा कर दिया है, जो कि एक असेंबल और नॉर्मल एलईडी थी ब्रांडेड। पर आज करेंगे एंड्रॉयड में कि दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि भाई असेंबल में ही एंड्रॉयड वर्जन वही होता है, जबकि ब्रांडेड में वही होता है। यहाँ पर इस वीडियो में आपको ये पता लगेगा कि दोनों के इंटरफेस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। हम यहाँ पर पोर्ट या फिर किसी अदर फीचर्स की बात नहीं कर रहे, बात कर रहे हैं हम यहाँ पर एंड्रॉयड वर्जन की और पिक्चर क्वालिटी की, और यहाँ पर बात कर रहे हैं सर्विस की, क्योंकि असेंबल में आपको कोई सर्विस मिलने वाली नहीं है, जबकि ब्रांडेड में आपको सर्विस मिल जाएगी। ऑल ओवर देखें तो दोनों की जो बॉडी है, यानी कि जो ऊपर की जो बॉडी है वो बिल्कुल ही सिमिलर है, ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं। और पोर्ट की बात करें तो लगभग दोनों में सेम ही पोर्ट है। एक में आपको VGA port मिल जाएगा जो कि है असेंबल, जबकि TCL की जो LED है इसमें आपको VGA port नहीं मिलेगा। जबकि ऐसी बहुत सी ब्रांड है जिनमें आपको VGA port भी मिल जाएगा। पर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एंड्रॉयड वर्जन और क्या डिफरेंस है दोनों LED के बीच में, पिक्चर क्वालिटी हो या फिर एंड्रॉयड इंटरफेस हो। क्योंकि जो TCL की LED है इसके अंदर आपको मिलता है गूगल असिस्टेंट वाला ऑप्शन, जिसके थ्रू आप अपनी वॉइस कमांड का यूज भी कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट इन दोनों को ऑन करते हैं और आपको बताते हैं दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है। आप देख सकते हैं दोनों LED यहाँ पर ऑन हो चुकी है। ये है असेंबल, वो है TCL की ओरिजिनल LED TV है। उसमें आपको एनिमेटेड लोगो भी मिल जाएगा जो कि एक welcome screen पर आता है। इसमें खाली स्मार्ट लिखा हुआ आता है। अगर आप चाहें तो इसमें आप इंस्टॉल भी कर सकते हैं किसी भी ब्रांड का लोगो। छोटे सा सॉफ्टवेयर इसमें चेंज करना पड़ता है, छोटे सॉफ्टवेयर बॉक्स से आप इसमें welcome screen भी चेंज कर सकते हैं असेंबल में। आप देख सकते हैं दोनों LED on हो चुकी है, उसमें थोड़ा सा लोड ले रहा है, ये स्टार्ट हो चुकी है असेंबल, और ये ब्रांडेड भी ऑन हो चुकी है दोनों की। अब खोलते हैं होम स्क्रीन, और होम स्क्रीन में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। ये है TCL की होम स्क्रीन है और ये है एक असेंबल्ड LED की होम स्क्रीन। आप देख सकते हैं दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है। ये है TCL की और ये है एक असेंबल। दोनों को थोड़ा पास पास में ले आता हूँ, आप देख सकते हैं ये दोनों LED आए। और ये वाली है TCL की और ये है assemble LED TV। दोनों का इंटरफेस आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने शो हो रहा है। और बात करते हैं TCL की, तो यहाँ पर आपको प्रीलोडेड एप्लीकेशन मिल जाएगी जो कि नेटफ्लिक्स है और यूट्यूब है और प्ले स्टोर। ये सर्टिफाइड है गूगल से, आपको कोई दिक्कत आने वाली है नहीं, बिल्कुल इजी तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। जबकि इसमें आपको इतनी एप्लीकेशन, इतने ऑप्शन आपको मिलते नहीं हैं। आप देख सकते हैं ज़्यादा इसमें कोई एप्लीकेशन है नहीं। बाकी तो मैंने इंस्टॉल इसमें कर रखा है, इसमें प्ले स्टोर है पर वो बेसिक सा और ओल्ड वर्जन है, जबकि इसमें आपको लेटेस्ट वर्जन मिलेगा। मैंने यहाँ पर जियो TV इसमें इंस्टॉल करके रखा हुआ है पर इतना यूज़ नहीं आ रहा है जियो TV, क्योंकि इसका जो माउस है प्रॉपर तरीके से, सॉरी इसका रिमोट है प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं हो पा रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं यूट्यूब की एप्लीकेशन है, मैंने यहाँ पर इंस्टॉल की है, यहाँ पर प्री लोडेड नहीं थी। यहाँ पर नेटफ्लिक्स प्री लोडेड थी पर ये ओल्ड वर्जन है, जबकि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये TCL में ये एक न्यू वर्जन है इस नेटफ्लिक्स का और लेटेस्ट एंड्रॉयड एप्लीकेशन है। इसमें आपको 8 GB और 1 GB मिलता है, यानी कि 8 GB storage 1 GB RAM मिलती है। इसमें आपको 4 GB और 1 GB यानी कि 4 GB ROM, 4 GB storage और 1 GB RAM मिलती है। इस TCL की LED की खास बात यह है कि इसकी जो प्रोसेसिंग स्पीड है बहुत ज़्यादा फास्ट है, जबकि इस असेंबल की इतनी फास्ट नहीं है। इसमें भी मिरर कास्ट या फिर आप स्क्रीन मिररिंग जो भी बोल सकते हैं, दोनों में है। डिफरेंस ये है कि इसमें आप जब कनेक्ट करेंगे असेंबल के अंदर, तो असेंबल में वो आपको स्पीड मिलने वाली नहीं है, वीडियो अटकेगा, बिल के बीच बीच में हल्के हल्के जर्क जैसे आपको <clears throat> problem face करनी पड़ेगी, वीडियो कंटिन्यू नहीं चलेगा। जबकि इस TCL के अंदर आप लगभग 20 से 25 फीट तक आप <clears throat> sorry 20 से 25 फीट तक आप इसको आराम से यूज कर सकते हैं, भले डिस्टेंस आपका ज़्यादा हो फिर भी ये वीडियो बिना अटके नॉन स्टॉप चलेगी। जबकि ऐसा इस असेंबल में नहीं है, आपको पास में रखना पड़ेगा फ़ोन, ऊपर से वीडियो बीच बीच में अटकती रहेगी। ये बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों के अंदर। बाकी बात करते हैं प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर TCL का फास्ट है, हर ब्रांड का वैसे प्रोसेसर फास्ट है, पर TCL मुझे बहुत बेस्ट ब्रांड लगती है। अगर आप MI से कंपेयर करते हैं तो MI से बेटर मैं TCL को मानता हूँ, क्योंकि इसके सर्विस सेंटर भी है, आपको सर्विस भी मिल जाती है। 3 साल की वारंटी है विथ पैनल, इसमें आपको कोई वारंटी नहीं मिलती है, ऑप्शनल है, कोई दुकानदार आपको वारंटी देगा, अपने ऊपर डिपेंड करता है दुकानदार के ऊपर कि वारंटी आपको देगा या नहीं देगा। बाकी इतना कोई खास देख सकते हैं इसमें कुछ है नहीं असेंबल के अंदर। बाकी ब्रांडेड के अंदर बहुत ज़्यादा फीचर्स आपको मिलने वाले हैं और बहुत ज़्यादा एडवांटेज आपको मिलेंगे आप जब यूज करेंगे इसको, जब बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर फीचर्स देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं ये है इस TCL का रिमोट, यहाँ पर हॉट की दे रखी है, नेटफ्लिक्स है, यहाँ पर दो हॉट कीज़ है, एक नेटफ्लिक्स है, दूसरी यहाँ पर ऐप्स है जो आप इंस्टॉल करेंगे इसके अंदर डायरेक्टली इससे ओपन कर सकते हैं। ये है जो ये आपको दिख रही है की, बिल्कुल पास से देख लीजिए, ये है गूगल असिस्टेंट वाली। क्लिक कर दे आप इसको डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, आपको नेट की कनेक्टिविटी देनी पड़ेगी। और यहाँ पर माइक का ऑप्शन दे रखा है, ऊपर की तरफ छोटा सा छेद है, आपको दिख रहा होगा तो कोशिश करता हूँ, ये वाला आप देख सकते हैं छोटा छेद है, ये इसका माइक है। आप डायरेक्टली बोलकर आप वॉइस कमांड दे सकते हैं। बाकी ये बेसिक सा रिमोट है इस असेंबल एलईडी का, जो कि हर असेंबल एलईडी में इसी टाइप का रिमोट होता है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा डिफरेंस है दोनों के रिमोट में। ये तो बहुत ही एडवांस और कुछ यूनिक और स्टाइलिश और स्मॉल सा रिमोट, छोटा सा, बिल्कुल कम की है पर इसमें फ़ीचर्स बहुत ज़्यादा हैं, और इसके अंदर बहुत ज़्यादा की है पर इसमें फ़ीचर्स आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो ये था छोटा सा रिव्यू दोनों एलईडी के बारे में, ब्रांडेड और असेंबल के बारे में। मुझे ब्रांडेड में तो मैं सोच रहा हूँ कि TCL सबसे बेस्ट ब्रांड मानता हूँ, भले वो सोनी हो, LG हो या फिर हो भले ही इंटेक्स। TCL एकदम बजट एलईडी है, सस्ता भी है, अच्छा भी है और इतना ज़्यादा कोई इसमें है नहीं, आप बाय कर सकते हैं इस एलईडी को। और मेरे हिसाब से मुझे तो ये ब्रांड अच्छी लगती है तो मैं इसका रिव्यू करता हूँ हर बार। और इसी एलईडी ब्रांड के बारे में रिव्यू लेके आऊँगा, भले वो 43 हो, 55 इंच का हो, जितनी बड़ी साइज़ अवेलेबल हो सकती है मैं आपके लिए रिव्यू और अनबॉक्सिंग लेके आता रहूँगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और ऐसी वीडियो के लिए और हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहिए। तो आज के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिए, टेक केयर और सभी को बाय बाय।